तो ये है अपनी सोयाबीन की फसल जिसको आप देख पा रहे हैं। और मैं ज़रा आपको पास करीब से बताता हूँ और इसका प्रोटेक्शन कितना क्या है वो आपको मैं बताता हूँ। गौर से देखिएगा, थोड़ा पत्तियों की वजह से। दोस्तों फिलहाल कंडीशन देखते हुए अपने को काफ़ी अच्छा उत्पादन मिलने वाला ऐसा कंडीशन अपने को दिख रहा है। एक नहीं, हर जगह मैं आपको बता दूं, क्योंकि मन में डाउट रहता है सभी के। और भी आपको मैं बता देता हूं, देख लीजिए आप, मतलब किसी विशेष पौधे का अपना वो आपको नहीं बता रहा हूं मैं। तो दोस्तों ये सोयाबीन देख पा रहे हैं आप। अब इसमें बात करेंगे अपन कि अब यदि अपनी फसल को देखता है आने वाले समय में एक लास्ट स्प्रे अपने को और लेना है तो वो कौन सा ले, क्या ले, किस तरह से ले। नमस्कार किसान साथियों, आज फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों सोयाबीन की अब लगभग सत्तर से पचहत्तर दिन की अवधि होने आई है और अभी अपना एक ही काम रहता है और मन के अंदर एक ही चीज़ चलती रहती है कि अपना सोयाबीन का प्रोडक्शन कितने कैसे अपने को ज़्यादा मिले। तो किसान साथियों उसके लिए आइए मैं आपको पहले सबसे पहले सोयाबीन बता देता हूँ, उसके बाद में अपन क्या कमियाँ हैं और क्या डालकर अपन सोयाबीन का उत्पादन जो अपना टारगेट है उसको अपन चेंज कर सकें। तो मैं हूं कन्हैया धाकड़ और आप देख रहे हैं desh ki pahchan hamare kisan यूट्यूब चैनल पर खेती से जुड़ी हुई ग्राउंड लेवल की जानकारियाँ। तो दोस्तों करते हैं वीडियो की शुरुआत। जैसा कि आपने देखा कि फलियां काफ़ी अच्छी है और दाने बन गए, अब दाने का आकार बड़ा हो रहा है। किसान साथियों यहाँ पे मैं थोड़ी एक चीज़ कंफर्म करना चाहता हूँ, आप किसी गलतफहमी के शिकार ना हो उसके लिए। जैसे आपने पौधा देखा है तो इन पौधे में जो ऊपर की पत्तियां देख पा रहे हैं और नीचे की पत्तियां भी देख पा रहे हैं, लगभग लगभग सारी पत्तियां अपने को हरी दिखाई देगी। ठीक है, यदि इस कंडीशन में आपकी सोयाबीन की फसल है तो आपको ज्यादा कुछ देने की जरूरत नहीं है। हाँ, कुछ चीजें ऐसी है जो देनी पड़ेगी, लेकिन यदि आपकी फसल आपको लगता है कि कमजोर है और जो नीचे की पत्तियां हैं वो पीली पड़ गई है, खराब सी हो रही है, तो आपको कुछ एक्स्ट्रा देने की जरूरत है। क्योंकि दोस्तों जब दाना बनता है कोई सी फसल हो, जब दाना बनता है ना, उस समय दाने का आकार बढ़ने में उसके अंदर जो उसके जो मेन न्यूट्रिएंट होते हैं उसके अंदर, जैसे मानो सोयाबीन के अंदर तेल का ज़्यादा रहता है, अपन तेल के उत्पादन के लिए सोयाबीन का दाना काम में आता है, मूंगफली में तेल के लिए काम में आता है, अदरवाइज दूसरी जो फसल हुई उसके अंदर जो भी उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट होंगे उसके, उनको प्रॉपर रूप में देने, तैयार करने के लिए और फसल की फिनिशिंग, आकार, वजन, इसके लिए फसल को ज़मीन से, वायुमंडल से, किसी तरह से जितने माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं उनको लेकर भोजन बनाकर उन दानों तक पहुंचाने का सबसे ज़्यादा काम अभी चलता है, ताकि जो इसके अंदर बीज पनप रहा है ना वो अच्छा हो, हेल्थी हो, माइक्रो न्यूट्रिएंट में उसके अंदर जो भी उसकी खूबियां हैं वो पर्याप्त मात्रा में हो, दाना चमकदार हो, अच्छा वजन वाला हो। तो इन चीज़ों के लिए फसल को भोजन की ज़रूरत होती है। और दोस्तों सब जानते हैं कि फसल में भोजन बनाने में सबसे ज़्यादा सहायक नाइट्रोजन होती है, ठीक है। तो दोस्तों अब इसमें कुछ चीज़ों में मतभेद भी हैं कि कोई कहता है कि बाद में नाइट्रोजन की ज़रूरत नहीं पड़ती है और कोई कहते हैं कि बाद में नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों ये अपनी बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जो विज्ञान का रिसर्च है ना, जो कृषि विज्ञान है तो उनकी रिसर्च के इनके आदर्श मतलब उनके जो उन्होंने रिसर्च कर रखे हैं उनके हिसाब से मैं बोल रहा हूँ। दोस्तों गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, बरसात खत्म हो गई और पसीना बहुत ज़्यादा उतर रहा है। तो दोस्तों उनके जो रिसर्च है उनके आधार पर बोल रहा हूँ। तो एक ग्रुप कहता है कि फसल को बाद में जब दाने बनते हो, पकते हो, उस समय भोजन के लिए नाइट्रोजन होना ज़रूरी है, और दूसरा ग्रुप कहता है कि बाद में नाइट्रोजन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दोस्तों इस अवस्था में यदि फसल है, अब फसल धीरे धीरे पकने की ओर जा रही है, तो दोस्तों ये बात अपन भी जानते हैं कि उसकी जड़ें भी कमज़ोर होगी, उसकी पत्तियां भी कमज़ोर होगी और फसल पकने की अवधि में होगी, तो उस समय फसल को खाने की ज़रूरत ज़्यादा होगी। इसके लिए दोस्तों यदि पत्तियां नीचे से लगा ऊपर तक हरी है तो आपको ज़्यादा विशेष कुछ देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि फसल आपको कमज़ोर लग रही है कि यार उन्नीस बीस फसल कमज़ोर है, तो वहाँ कुछ चीज़ें अपने को देने को ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों इसके साथ ही अभी फसल के अंदर पोटाश की भी काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी, तो उसको देखते हद उसको देखते अपनों ने एन पी के उन्नीस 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 या एन पी के अठारह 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 अपने को स्प्रे में देना है। दोस्तों, उसमें नाइट्रोजन भी हो जाएगा सूक्ष्म मात्रा में, फास्फोरस भी होगा और अपना पोटाश भी होगा, तीनों चीज़ें हो जाएगी। और यदि आपकी फसल स्वस्थ है, जैसे मैंने अभी बताया वीडियो में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने देसी खाद डाल रखे हैं, जो अपने गाय पैसे का गोबर होता है ना पका हुआ, वो डाल रखे हैं, तो इन चीज़ों की डिफिशियंसी कम दिखती है। लेकिन आपको लगता है कि नहीं फसल कमज़ोर है तो वहाँ ये चीज़ देनी ज़रूरी। और यदि इस कंडीशन में फसल है आपकी, जैसे हमारे पीछे देख पा रहे हैं, तो भी आपको एन पी एच जीरो जीरो पचास का स्प्रे तो करना ही करना है। साथ ही दोस्तों, अब जैसे मौसम खुला है, बारिश बंद हो गई है, तो इल्ली का काफ़ी प्रकोप दिख रहा है। तो दोस्तों इल्ली के लिए प्रोफेनोफॉस साइपरमेथ्रिन <clears throat> या क्लोरोफॉस साइपरमेथ्रिन या फिर थाइमोथॉक्सम लेमडा इस तरह का यूज भी अपन कर सकते हैं, या फिर इमामेक्टिन। लेकिन इमामेक्टिन इन सात के मिलाने से ज़्यादा रिजल्ट मिलेगा। सिर्फ खाली एक इमामेक्टिन डालेंगे अपन तो उसका रिजल्ट धीरे से आएगा और तब तक ज़्यादा नुकसान हो जाएगा। दोस्तों मैं बताता हूँ आपको किस तरह की इल्ली अपने फसल में पड़ रही है। किसान साथियों देख पा रहे हैं आप, इस पत्ती के ऊपर इल्ली बैठी हुई है, आगे पत्ती पे इल्ली बैठी, और ये कट लगा रखे ना, सारे इल्लियों ने ही लगा रखे हैं। तो दोस्तों काफी मात्रा में इल्ली अभी पड़ना पड़ रही है, तो इसके लिए अपने को अच्छा खासा इंसेक्टिसाइड डालना होगा। तो सबसे बेस्ट और सस्ता और सुंदर अपना क्लोरोफॉस और साइपरमेथ्रिन का कॉम्बिनेशन अपने को ले लेना है। साथ में इमामेक्टिन डालकर अपन स्प्रे कर सकते हैं। तो इससे आने वाले दिनों के लिए इल्ली का कंट्रोल भी हो जाएगा और फसल 20 दिन रुको, 25 दिन रुको, 30 दिन रुको, बिल्कुल स्वस्थ रहेगी। और इसको जो भी खाद की माइक्रोन्यूट्रिएंट की जरूरत होगी, तो इसके जो पत्तियां बची अभी, इनमें स्टोरेज नाइट्रोजन का अच्छा रहेगा तो क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ेगी, और क्लोरोफिल की मात्रा यदि बढ़ेगी तो भोजन बनाने में, दानों तक वो भोजन पहुंचाने में फसल को कोई भी स्ट्रेस से नहीं गुजरना पड़ेगा। तो इसलिए अपना एक छोटा सा स्प्रे उसमें अपने यदि डाल देंगे, और दोस्तों हो सके साथ में तो लिक्विड जो सागरिका आती है तीस चालीस एम एल प्रति बीस लीटर पानी के हिसाब से मिला दीजिएगा। यदि फसल कमजोर है, पीलीपन में है, तो आपकी फसल में जहां पचास परसेंट पैदावार होने की संभावना बनती है, वहां सत्तर से अस्सी परसेंट पैदावार अपने को एक्स्ट्रा मिलने के चांस बन जाएंगे। एन पी के गुनिस गुनिस ले लेना है, सागरिका लिक्विड ले लेनी है, और साथ में ही आपको इल्ली कंट्रोल के लिए इंसेक्टिसाइड ले लेना है। और यदि फसल कमज़ोर नहीं है तो सिर्फ जीरो जीरो पचास पोटाश अपन लेके इंसेक्टिसाइड लेकर स्प्रे कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, और जो चैनल पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में एक नई जानकारी साथ में। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, और जो चैनल पर पहली बार है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में एक नई जानकारी साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।